शाम का समय था जब Baby Sheru और Baby Chittu कुख्यात व्हिस्परिंग वुड्स की ओर बढ़ रहे थे, जो अजीब आवाज़ों और अचानक ठंड के किस्सों के लिए जाना जाता था। Baby Sheru, एक प्यारा छोटा शेर, ने नीली लंबी बाजू की शर्ट और सफ़ेद shorts पहन रखे थे। वह अपने हाथ पीठ के पीछे छुपाए हुए था, जिज्ञासा और सतर्कता के साथ। Baby Chittu धब्बेदार तेंदुआ हरी टी शर्ट और काले shorts में था। उसकी बड़ी हरी आंखें डर से चौड़ी हो गई थी, मानो किसी पल कुछ भयानक होने वाला हो। तुम्हें यकीन है कि हमें ये करना चाहिए? चित्तू ने चिंता जताते हुए पूछा। हवा पत्तियों को हिला रही थी और आकाश धीरे धीरे अंधेरा हो रहा था। कुछ सितारे झांकने लगे थे। जल्दी वापस आ जाएंगे, शेरू ने उसे शांत करते हुए कहा, हालांकि उसका दिल भी तेजी से धड़क रहा था। जैसे ही वे जंगल में दाखिल हुए, हवा ठंडी हो गई और पेड़ों के बीच से हल्की फुसफुसाहट आने लगी। बड़े पेड़ रात में झुकते हुए लगे, उनकी लंबी परछाइयां उनके चारों ओर नाचने लगी। चिट्टू ने और भी घबराते हुए कहा, तुमने सुना? उसकी धब्बेदार त्वचा चांदनी में चमक रही थी। वह फुसफुसाहट धीमी लेकिन लगातार थी, जैसे कोई दूर से बातें कर रहा हो। अचानक एक तेज ठंडी हवा आई और आवाजें हल्की डरावनी हंसी में बदल गईं। Baby Chittu ने अब पूरी तरह से डरते हुए शेरू का हाथ पकड़ लिया। हमें यहाँ से निकलना चाहिए, उसने कांपते हुए कहा। क्या होगा अगर ये वही? जैसे ही वे आगे बढ़े, उन्हें एक पुराना और टूटे फूटे घर की रूपरेखा दिखी। दूर से आती हंसी ने फिर से उनकी रीढ़ में सिहरन पैदा कर दी। अब तो चलो यहाँ से, चिट्टू ने घबराते हुए कहा। लेकिन शेरू, जो हमेशा जिज्ञासु और साहसी था, घर के करीब चला गया। रुको, शायद अंदर कुछ ऐसा हो जिससे हमें समझ आ सके कि यहाँ क्या हो रहा है, उसने कहा। उसकी पीठ के पीछे के हाथ अब बाहर आ गए, हल्का कांपते हुए। चिट्टू ने डरते डरते उसका पीछा किया। जैसे ही वे घर के दरवाजे तक पहुंचे, वह धीरे धीरे खुद ही खुल गया, जैसे वे दोनों का इंतजार कर रहा हो। अंदर एक हल्की चमक थी और दीवारों पर अजीब नक्काशियां थीं। ये जगह क्या है? चित्तू ने फुसफुसाते हुए पूछा। फुसफुसाहट बंद हो गई थी, लेकिन हवा में तनाव था। अब महसूस कर रहे थे कि वे अकेले नहीं थे। शेरू और चिट्टू घर से बाहर भागे।